जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Atul Tech Bazaar में। दोस्तों लेटेस्टली लॉन्च हुए दो 5G mobile हमारे पास में बजट सेगमेंट के अंदर। सबसे पहले Poco X6 Neo 5G device है जो कि पंद्रह सोलह हज़ार रुपये के आसपास आ जाता है इसका बेस वेरिएंट। और इसके बाद रिसेंटली लॉन्च हुआ Realme 12x 5G device, काफ़ी ज़्यादा तबाही मचा दी है इस डिवाइस ने। टेन ट्रिपल नाइन के आसपास इसका बेस
Four G B one twenty eight G B.
Launch होता है। और यहाँ पे दोस्तों और भी वेरिएंट है, इसके बारे में बात करेंगे बाद में। पीछे आप देख सकते हो दोनों ही मोबाइल में काफ़ी अच्छा प्रीमियम बैक डिज़ाइन मिलता है और दोनों ही डिज़ाइन में पॉलीकार्बोनेट डिज़ाइन दोनों ही मोबाइल में मिलता है। बैक साइड में दोनों में ही डुअल कैमरा सेटअप मिलता है। Poco X6 Neo device में 108 प्लस टू मेगापिक्सल का कैमरा दिया हुआ है और Realme 12x 5G device में 50 प्लस टू मेगापिक्सल। वैसे दोस्तों सेल्फी के लिए Poco X6 Neo device में 16 मेगापिक्सल कैमरा दिया हुआ है और Realme 12x 5G device में 8 मेगापिक्सल कैमरा मिलता है। तो बेटर सेल्फी आपको Poco X6 Neo device में देखने को मिलेगी। वैसे फुल कैमरा कंपैरिजन भी आगे हम करेंगे। वैसे थिकनेस देखें तो दोनों ही मोबाइल की सेम ही मिलती है, 7.69 mm थिकनेस के साथ में दोनों ही मोबाइल आते हैं। इस प्राइस सेगमेंट में काफ़ी स्लिमेस्ट डिज़ाइन मिलता है, बट वेट यहाँ पे आपको Poco X6 Neo device का थोड़ा सा लाइट वेट मिलेगा। 175 ग्राम का ये है और Realme 12x 5G device 188 ग्राम के आसपास आता है। SIM tray Realme 12x 5G device में टॉप में देखने को मिलती है, जबकि Poco X6 Neo device में लेफ्ट साइड में। टॉप में आपको three point five mm jack Poco X6 Neo device में मिलता है और बॉटम में 12x 5G device में। वैसे यहाँ पे Poco X6 Neo device में एक सिंगल स्पीकर मिलता है जो कि डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करता है, जबकि 12x 5G device में डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिलता है जो कि हाई रेस ऑडियो सर्टिफिकेशन के साथ में आता है। वैसे सिम यहाँ पे देखें तो दोनों में ही हाइब्रिड सिम स्लॉट दिए हुए हैं। यहाँ पे वन टी बी तक Poco X6 Neo device में मेमोरी कार्ड आप लगा सकते हो और टू टी बी तक Realme 12x 5G device में। वैसे दोनों ही डिवाइस में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सपोर्ट मिलता है। Poco X6 Neo device का फिंगरप्रिंट स्कैनर मुझे थोड़ा सा फास्ट लगा है as compare to Realme 12x 5G device से। वैसे यहाँ पे Realme इसे ओ टी अपडेट से फिक्स कर सकता है। दोनों ही device centre punch hole display के साथ में आती है, बट काफ़ी बड़ा डिफरेंस यहाँ पे डिस्प्ले में देखने को मिलता है। Poco X6 Neo device के डिस्प्ले आप देख सकते हो सिमेट्रिक बेजल्स के साथ में आते हैं। नीचे चिन भी आपको काफ़ी कम देखने को मिलेगी as compare to Realme 12x 5G device. Even दोस्तों Poco X6 Neo जो डिवाइस है वो 6.67 इंचेस के F H D plus AMOLED display के साथ में आता है, जबकि Realme 12x 5G device 6.72 inches के F H D plus L C D display के साथ में आता है। यहाँ पे दोस्तों दोनों ही डिस्प्ले जो है वो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करते हैं। और ब्राइटनेस अगर हम देखें तो Poco X6 Neo device में 1000 निट ब्राइटनेस का सपोर्ट मिलता है, जबकि Realme 12x 5G device में 950 निट्स पिक ब्राइटनेस का सपोर्ट मिलता है। तो थोड़ी सी ब्राइटनेस आपको यहाँ पे Poco X6 Neo device में देखने को मिलेगी। एंड यहाँ पे वाइड बैंड एल का सपोर्ट दोनों ही डिवाइस में मिल जाता है। साथ ही में दोस्तों Poco X6 Neo जो डिवाइस है गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन के साथ में आती है, जबकि Realme 12x 5G device Panda glass protection के साथ में आती है। तो प्रोटेक्शन थोड़ा सा बेहतर Poco X6 Neo device में मिलता है। दोनों ही मोबाइल में YouTube video आप 4K resolution पे देख सकते हो। वैसे मुझे YouTube की जो वीडियो क्वालिटी है Realme 12x 5G device में थोड़ी बेहतर लगी, कलर थोड़े से डार्क यहाँ पे निकल के आते हैं और पोको में थोड़ा सा यहाँ पे लाइट ज़्यादा ही देखने को मिलता है। Poco X6 Neo device में MIUI 14 update मिलता है, Realme 5.0 Realme 12x 5G device में देखने को मिलता है। MIUI 14 जो है Poco X6 Neo में ये Android 13 पे बेस्ड है और Android 14 लेटेस्ट अपडेट वाला Realme 5.0 के साथ में Realme 12x 5G device मिलता है। तो थोड़ा सा OS का बेनिफिट यहाँ पे आपको Realme 12x 5G device में मिलता है। वैसे पोको में two major update and four year तक सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलेंगे और Realme में two major update and three year तक सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलते रहेंगे। Poco X6 Neo device में Dimensity 6080 वाला प्रोसेसर प्रोवाइड किया गया है, जबकि Dimensity 6100 प्लस वाला प्रोसेसर आपको Realme 12x 5G device में मिल जाता है। ये दोनों ही six N M octa core processor है। On paper Poco X6 Neo का जो प्रोसेसर है स्लाइटली थोड़ा सा पावरफुल है, लेकिन इतना भी नहीं, दोनों में ही ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। AnTuTu benchmark score Poco का फोर लाख फिफ्टी वन थाउजेंड के आसपास आता है, जबकि Realme का फोर लाख एटीन थाउजेंड के आसपास। बहुत बड़ा सरप्राइज है, वीडियो के एंड में बताऊंगा ये रीज़न यहाँ पे AnTuTu benchmark score कम ज़्यादा क्यों है। यहाँ पे दोस्तों अगर हम रीड राइट स्पीड देखें तो ये भी पोको में थोड़ी सी बेहतर देखने को मिलती है, जबकि दोनों में ही U F S two point two storage का सपोर्ट मिलता है and L P D D R four X RAM provide की गई है। वैसे दोनों ही डिवाइस ब्लूटूथ 5.3 सपोर्ट के साथ में आते हैं और आई फिफ्टी फोर रेटिंग दोनों ही डिवाइस में मिल जाती है। कूलिंग सिस्टम भी दोनों ही डिवाइस में प्रोवाइड किया गया है। ग्रेफाइट सीट का use Poco X6 Neo device में मिलता है और Realme 12x 5G device में पीसी कूलिंग का सपोर्ट गेमिंग के लिए मिल जाता है। बैटरी के बारे में बात करें तो दोनों ही डिवाइस 5000 mAh बैटरी के साथ में आती है। Poco X6 Neo device में 33 वाट की फास्ट चार्जिंग मिलती है, जबकि 45 वाट की चार्जिंग फास्ट चार्जिंग आपको 12x 5G device में मिल जाती है। बैटरी बैकअप भी ऑलमोस्ट दोनों का ही एक से डेढ़ दिन के आसपास मिल जाता है। वैसे पोको में आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन इसके डायलर में मिल जाता है। Realme में आपको गूगल डायलर मिलता है, बट वो डायलर अगर आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करते हो तो यहाँ पे दोस्तों आपको call recording, auto call recording वाला ऑप्शन मिल जाता है, तो आप वो डायलर यूज़ कर सकते हो। ये ओप्पो का ऑफिशियली डायलर है। दोनों ही डिवाइस में हमने बहुत सारे कैमरा सैंपल्स लिए हैं, पोर्ट्रेट और नॉर्मल मोड पे, फ्रंट एंड रेयर दोनों ही कैमरे से। आप यहाँ पे देख सकते हो रिजल्ट थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको कभी Realme का कैमरा बेहतर देखने को मिलेगा, कभी यहाँ पे Poco X6 Neo device का। बट ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे 16 मेगापिक्सल कैमरा फ्रंट में मिलता है और 108 मेगापिक्सल रेयर में पोको में। तो थोड़ी बहुत यहाँ पे पोको अच्छी फ़ोटोज़ ले लेता है और यहाँ पे जूम भी थोड़ा बेहतर मिलता है। फ्रंट में पोको में नाइट मोड नहीं मिलता, फ्लैश के साथ कुछ ऐसी फ़ोटो आती है और रेयर में रियलमी का कैमरा थोड़ा सा कमाल कर देता है। वैसे दोस्तों यहाँ पे वीडियो हमने रिकॉर्ड किया है ten eighty P thirty F P S पे दोनों ही मोबाइल से। पोको कैमरा जो है थोड़ा आपको लाइट बैलेंस करता हुआ दिखेगा, लेकिन एक्सप्लोजर यहाँ पे बैलेंस नहीं कर पा रहा है रियलमी का कैमरा। तो ओवरऑल यहाँ पे अगेन से आप रेयर में भी देख सकते हो कलर काफ़ी ब्राइट निकल के आते हैं पोको में। ओवरऑल हम ये भी बोल सकते हैं कि रियलमी का कैमरा भी अपने प्राइस पैकेट के हिसाब से काफ़ी बेस्ट परफॉर्मेंस देता है। तो ये तो दोस्तों दोनों ही मोबाइल के बीच में कंपैरिजन। अब चलिए फटाफट से कुछ स्पीड से रिलेटेड टेस्ट भी कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम बूटिंग टेस्ट करने वाले हैं। देखते हैं सबसे पहले कौन सा डिवाइस बूट होता है। दोनों डिवाइस को हमने सेम टाइमिंग पे रिबूट करने के लिए छोड़ दिया है और यहाँ पे थोड़ा सा हमने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया। पोको रियलमी दोनों के ही अपने अपने यहाँ पे लोगो आ चुके हैं। देखते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो MIUI और रियलमी का जो मोबाइल है वो बूट कर चुका है, यानी कि पोको से थोड़ा पहले बूट हो जाता है। Realme 12x 5G device booting test में क्लियरली विनर बनता है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों device same wifi Realme 11 Pro से कनेक्टेड है। इंस्टाग्राम जो कि 60 एम बी के आसपास की ऐप है, इसे डाउनलोड करने वाले हैं। ऐप डाउनलोडिंग टेस्ट हम करने वाले हैं। इसमें भी अगेन से हमने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। देखते हैं ओपन बटन ब्लू कलर का सबसे पहले किस डिवाइस में देखने को मिलता है। यहाँ पे दोस्तों रियलमी ने पहले डाउनलोड तो कर लिया था, बट ये इंस्टॉलिंग में पीछे रह गया है और पोको ने यहाँ पे ब्लू कलर बटन दे दिया। इस टेस्ट में ये विनर बनता है। नेक्स्ट है दोस्तों डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड टेस्ट करने वाले हैं वाया ओकला ऐप और वन बाई वन हम यहाँ पे टेस्ट करने वाले हैं। सबसे पहले पोको में हमने ये टैप किया है और पोको की डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड आ चुकी है। Then Realme 12X पे हमने टैप किया है और थोड़ा सा हमने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया था कि फटाफट से हमें रिजल्ट मिल सके। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो दोनों के रिजल्ट आ चुके हैं और डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड में surprisingly Realme 12x 5G device आगे बढ़ता है और ये विनर बनता है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे हम काइनमास्टर ऐप के through video rendering speed test करने वाले हैं, जबकि परफॉर्मेंस आप देख सकते हो दोनों में ही 1440p यानी QHD तक का परफॉर्मेंस आप ले सकते हो आउटपुट वीडियो। सेम स्लाइड हम यहाँ पे लेने वाले हैं 8 स्लाइड की, और यहाँ पे बिट रेट भी हमने यहाँ पे सेम करके रखा है। 1440p 60 FPS दोनों में ही मैक्स टू मैक्स सपोर्ट मिलता है। इसी में दोस्तों वीडियो रेंडर करके हम देखने वाले हैं। टैप हमने कर दिया है। अगेन से यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया था कि फटाफट से रिजल्ट देखने को मिले। सरप्राइजली यहाँ पे भी आप देख सकते हो Realme 12x 5G device ने रेंडर पहले करके दे दिया है और पोको अभी भी रेंडर कर दे कर रहा है। तो यहाँ पे इस टेस्ट में clearly Realme 12x 5G device winner होता है। यहाँ पे दोस्तों सेम MB की हमने ऐप यानी तो बेंचमार्क स्कोर लिया है और यहाँ पे हम देखेंगे कि कौन सा मोबाइल फास्टली जिप फाइल यहाँ पे बना के देता है। दोनों ही डिवाइस में हमने सेम टाइमिंग पे टैप कर दिया है और यहाँ पे भी फास्ट फॉरवर्ड किया और सरप्राइजली अगेन से आप देख सकते हो Realme 12x 5G device ने इसे पहले पूरा कर दिया। एक और सरप्राइज़ लास्ट में हम बताएंगे, जरूर से वीडियो को एंड तक देखिएगा। ये सरप्राइज़ काफ़ी बड़ा सरप्राइज़ है। यहाँ पे Realme 12x winner बनता है।
नेक्स्ट दोस्तों सीपीयू थ्रोटलिंग टेस्ट हम करने वाले हैं। इस टेस्ट में मिनिमम फाइव मिनट तो लगते ही है। थोड़ा सा कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया है। इस टेस्ट से ये पता चल जाता है कि गेमिंग मल्टीटास्किंग के समय सीपीयू को कितना थ्रोटल स्ट्रगल करना पड़ता है। यहाँ पे हमने पॉज कर दिया है और स्कोर आप देख सकते हो, ग्राफ जो है थोड़ा सा पोको में आपको बेहतर देखने को मिलेगा। और जूम करके हम यहाँ पे आपको बता दें तो स्कोर देख सकते हो 87 वर्सेस 81 मिलता है, यानी कि इस टेस्ट में Poco X6 Neo winner बनता है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे हमने कुछ ऐप कलेक्ट करी है। बैकग्राउंड में कोई भी रनिंग ऐप नहीं है। ऐप ओपनिंग टेस्ट हम करने वाले हैं। बीजीएमआई पबजी जैसे हैवी गेम को सबसे पहले हम लेते हैं और यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग रहा था इसलिए हमने यहाँ पे अगेन से इसे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि क्लियरली Poco X6 Neo device ने यहाँ पे कमाल दिखाया है और इसे पहले ओपन करके रखा है। देन दोस्तों यहाँ पे हम एंड बेंचमार्क स्कोर ऐप को ओपन करते हैं और इसे भी Poco X6 Neo device ने पहले ओपन किया है। नेक्स्ट टेम्पल रन गेम को ओपन करते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि सबसे पहले प्ले बटन कौन सा मोबाइल प्रोवाइड करता है। Realme 12x 5G device ने अपना खाता अभी खोल लिया है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे हम कैंडी क्रश गेम को ओपन करते हैं। इसमें भी आप देख सकते हो Poco X6 Neo device ने पहले प्ले बटन प्रोवाइड किया है। नेक्स्ट एक और गेम है कृष्णा गेम, थोड़ा सा ये टाइम लेता है ओपन होने में, इसे थोड़ा सा हमने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। फटाफट से देख लेते हैं इसे कौन से मोबाइल ने पहले ओपन किया। Poco X6 Neo device ने इसे ओपन किया है, सबसे आगे है अभी ये ऐप ओपनिंग टेस्ट में। देन यहाँ पे हम लूडो किंग गेम को ओपन करते हैं और फाइनली दोस्तों इसे भी देख सकते हो आप Poco X6 Neo device ने ओपन किया है। तो ऐप ओपनिंग में ये काफ़ी आगे है Poco X6 Neo device, काफ़ी बढ़िया ये ओपन कर रहा है। एंड यहाँ पे यूट्यूब ऐप को भी इसने पहले ओपन किया है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ पे अगेन से आप देख सकते हो Poco X6 Neo device ने इसे पहले ओपन किया है। तो ऐप ओपनिंग टेस्ट में काफ़ी बेहतर प्रदर्शन कर रहा है Poco X6 Neo device and Flipkart app को भी इसने पहले ओपन कर लिया है। लास्टली हमारे पास एक और ऑनलाइन शॉपिंग ऐप है अमेज़न, इसको ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो finally Poco X6 Neo device ने इसे पहले ओपन किया है। बैकग्राउंड में काफ़ी सारी रनिंग ऐप अब है और फटाफट से दोस्तों हम यहाँ पे आपके लिए रैम मैनेजमेंट टेस्ट भी कर लेते हैं, देखते हैं किसका रैम मैनेजमेंट बेहतर मिलता है।
तो ये दोस्तों दोनों ही डिवाइस के बीच में full comparison plus deepest deepest speed test, और मैंने आपको पहले ही बोला था एक सरप्राइज मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। तो यहाँ पे दोस्तों जो Poco X6 Neo device हमारे पास में है ये twelve G B two fifty six G B variant हमारे पास में है और Realme 12x 5G device का हमारे पास में six G B one twenty eight G B variant है, यानी कि सिक्स जी बी रैम का डिफरेंस यहाँ पे था Realme 12x 5G device में। बट यहाँ पे कुछ टेस्ट आपने देखे होंगे, इसमें परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर यहाँ पे मिला है। जैसे कि हमने यहाँ पे काइन मास्टर ऐप के through video rendering speed test किया, फिर हमने जिप फाइल कन्वर्ट किया, तो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया स्पीड देखने को मिला। इवन बहुत से और भी जो टेस्ट है इसमें बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिला है twelve X five G device की तरफ से, जबकि इसके पास सिक्स जी बी रैम थी। यहाँ पे दोस्तों दोनों ही डिवाइस अपने अपने प्राइस कैटेगरी के हिसाब से काफ़ी बेस्ट डिवाइस है। अगर आपके पास बजट कम है, फोर जी बी रैम आप ले सकते हो या फिर सिक्स जी बी, तो डेफिनेटली आप Realme 12x 5G device के साथ जा सकते हो। कम बजट में काफ़ी सारे एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको मिल जाते हैं, जैसे कि I P fifty four rating मिल जाती है, 45 वाट फास्ट चार्जिंग, बढ़िया डिस्प्ले मिल जाता है एंड यहाँ पे दोस्तों आपको बढ़िया बैटरी के साथ साथ एयर जेस्चर वगैरह फीचर भी मिल जाते हैं, कैमरा भी ठीक ठाक वर्क कर लेता है। बट अगर आपका बजट थोड़ा सा हायर है, पंद्रह से सत्रह हज़ार रुपये के आसपास का, अठारह हज़ार रुपये के आसपास का, तो Poco X6 Neo device का eight G B one twenty eight G B variant या फिर twelve G B two fifty six G B variant के साथ आप डेफिनेटली जा सकते हो। एमोलेड स्क्रीन इसमें मिलती है और डिस्प्ले भी काफ़ी बढ़िया है, प्रोटेक्शन काफ़ी बढ़िया है, कैमरास आपको थोड़ा सा बेहतर ही मिलेंगे twelve X five G device से। तो दोनों ही चॉइस आपके पास है, दोनों ही अपने अपने प्राइस कैटेगरी के सुपर बेस्ट मोबाइल है। दोनों ही डिवाइस के रिगार्डिंग डीपेस्ट रिव्यू आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड स्क्रीन में मिल जाएगा और भी बहुत सारे वीडियोस चैनल पे अवेलेबल है। लेटेस्ट अपडेट के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और इन दोनों ही डिवाइस के रिगार्डिंग अगर कोई डाउट कोई क्वेश्चन है सिंपली कमेंट सेक्शन में हमें पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बोलते रहिए वंदे मातरम।